नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे Marksans Pharma और एक AstraZeneca फार्मा, ये दोनों कंपनी के बारे में बात करेंगे। और Marksans Pharma में आज के दिन में एक भारी तेजी देखने को मिला है, उसका पीछे का रीजन भी समझेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ये स्टॉक में काफ़ी बार मैंने हमारा ग्रुप में और यहाँ पे भी मैंने बहुत बार बताया हुआ कि एक बहुत बढ़िया स्टॉक है, तो अंडर वैल्यूएशन पे स्टॉक मिल रहा है। ये स्टॉक को आपका पोर्टफोलियो में कंसिडर करना चाहिए, जो कि पचास रुपये का नीचे उस टाइम पे ट्रेडिंग हो रहा था। अगर आपने लिया होगा, अपना पोर्टफोलियो में रखे होंगे, तो आज आप उसमें देखा होगा कि क्या ज़बरदस्त तरीके से तेजी देखने को मिल रहा है। उसका पीछे का रीजन अगर हम समझेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आगे वीडियो में बढ़ने से पहले आप सबको एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर आज के दिन हम देखेंगे तो यह Marksans Pharma में क्या न्यूज आया है कि यहाँ पे बोर्ड ने कंसीडर किया है कि ये स्टॉक में बायबैक लाने के लिए, तो बायबैक लाने की जो डेट हुआ है, तो यहाँ पे अगर आप जाके यहाँ पे पढ़ेंगे तो यहाँ पे, यहाँ पे जो बोर्ड ने डिसाइड किया है, board would meet on July eighth, July eighth को यहाँ पे consider the proposal for buyback fully paid equity share of the company. तो यहाँ पे आज के दिन में अगर हम देखेंगे ये जो न्यूज आया है जुलाई एट्थ को यहाँ पे बायबैक आने वाला है, तो उसकी वजह से यहाँ पे एक भारी तेजी देखने को मिला है। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, इससे पहले ही मैंने बहुत बार बताया हुआ था कि ये स्टॉक एक बहुत बढ़िया प्राइस पे चल रहा है। देखिए स्टॉक उस टाइम पे क्या वैल्यू था, जिस टाइम पे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस लेवल पे मैंने बताया था, यहाँ पे भी एक बार बताया था, यहाँ पे भी एक बार बताया था। 46 के लेवल से मैं बताते आ रहा हूँ कि ये स्टॉक में बहुत बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, ये स्टॉक को आपको बाय करना चाहिए। और यहाँ पे बाय करने के बाद में कुछ फ्रेंड्स का तो यहाँ पे पोर्टफोलियो नेगेटिव में चला गया, ताकि वो भी बार बार मैसेज करने लगे कि, कि ये स्टॉक में हमें लॉस हो रहा है, हमें लॉस हो रहा है। देखिए कितना परसेंटेज का लॉस हो रहा है, ओनली 15% का लॉस हो रहा है। फ्रेंड्स, किसी स्टॉक में अगर आपने पोजीशन बनाया हुआ है, अगर गेन परसेंटेज आपको 110% का गेन का परसेंटेज है, उसमें अगर 10-15% अगर स्टॉक बाय करने के बाद में अगर गिर जाता है, फिर भी अगर आप पैनिक में होते हैं तो फिर Stock Market आपके लिए फिर थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। क्योंकि हम तो 110% का प्रॉफिट गेन करने का चक्कर में है, लेकिन उसमें हम 10% का नेगेटिव रिटर्न भी नहीं दे सकते हैं। अगर ऐसा करेंगे तो फिर ठीक नहीं होगा मेरे हिसाब से। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है और बिल्कुल एक इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे ही ट्रेडिंग हो रहा है। अगर हम कंपनी का डाटा देखेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे 2000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, ठीक है, 2000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। और एक बहुत बढ़िया पैरामीटर है, आप देखिए यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो अगर आप देखते हैं 0.09 का डेट टू इक्विटी रेशियो, मतलब लो डेट कंपनी है, कंपनी का ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। यहाँ पे अगर स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे कितना है, 115 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। और स्टॉक ट्रेडिंग कहाँ पे हो रहा है, 49 के पास में ट्रेडिंग हो रहा है। और यहाँ पे कहाँ तक गया था अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे लो के प्राइस तक, तो यहाँ पे 39-40 के प्राइस तक यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे नीचे आया था।
ठीक है, उसी के साथ में यहाँ पे 38.6 तक नीचे आया था। अगर हम बात करेंगे स्टॉक का पी देखिए ओनली 10 का प्रीमियम पे यहाँ पे स्टॉक का पी जो है ओनली 10 का पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर कंपनी का हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 22.9 रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। ठीक है, कंपनी का जो पैरामीटर इतना बेहतरीन है ना, तो यहाँ पे फिर मैनेजमेंट को ऐसा लगा कि स्टॉक को बहुत ज़्यादा गिराया जा रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे उन्होंने बायबैक लाया है, क्योंकि उनको पता है स्टॉक का प्राइस यहाँ पे नहीं रहने वाला है। कंपनी का जिस हिसाब से आरओसी है, डेट टू इक्विटी रेशियो है, उसके साथ में अगर कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी क्या शानदार प्रॉफिटेबिलिटी है। कंपनी का अगर हम सेल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे 1491 करोड़ का कंपनी ने सेल्स पोस्ट किया है। ठीक है, कंपनी का मार्केट कैप कितना है, कंपनी का मार्केट कैप है 2025 करोड़ का, लेकिन कंपनी ने सेल्स कितना पोस्ट किया है एक साल में, तो यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 1500 करोड़ का सेल्स पोस्ट किया, जितना मार्केट कैप वो है वहाँ तक का सेल्स भी पोस्ट कर रहा है। उसी के साथ में आप देखिए यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में 187 करोड़ का कंपनी का लास्ट में नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे टैक्स कंपनी ने पे किया हुआ है 25% का। अगर बिफोर टैक्स हम देखेंगे 248 करोड़ का यहाँ पे net profit before tax, sorry profit before tax की शो हो रहा है। कंपनी का अगर आप देखेंगे 10 साल में क्या जबरदस्त तरीके से कंपनी ने रिटर्न दिया है, 39% सीएजीआर का कमा के दिया है। और लास्ट तीन साल में देखिए 37% सीएजीआर कमा के दिया है। उसी हिसाब से अगर हम बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे रिजर्व में देखिए क्या शानदार तरीके से कंपनी का रिजर्व ग्रोइंग हो रहा है। कंपनी का रिजर्व यहाँ पे अगर देखेंगे 2011 और 2012 में कंपनी का रिजर्व देखिए माइनस में था। ठीक है, कंपनी का ऊपर बोरोइंग कितना था, 179 करोड़ का बोरोइंग था, लेकिन यहाँ पे रिजर्व भी माइनस में था। तो धीरे धीरे कंपनी ने अपना प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोइंग करके तो फिर कंपनी ने यहाँ पे रिजर्व देखिए कितना करोड़ का कर चुका है। कंपनी का रिजर्व अगर आप देखेंगे तो ग्यारह सौ इकसठ करोड़ का कंपनी के पास में रिजर्व है, जो कि शानदार रिजर्व है। उसके साथ में बोरोइंग कितना है, ओनली 111 करोड़ का कंपनी के पास में बोरोइंग है, जो कि इतना ज़्यादा भी नहीं है। इस हिसाब से प्रमोटर का होल्डिंग देखिए, प्रमोटर के पास में 48% का होल्डिंग है, लेकिन आज है स्मॉल कैप कंपनी तो यहाँ पे एफआई का इतना ज़्यादा होल्डिंग नहीं है, 3.46% का होल्डिंग है। लेकिन वहाँ पे भी एक अच्छा साइन क्या है कि एफआई अगर हम देखेंगे सितंबर का क्वार्टर दिसंबर का क्वार्टर को अगर हम कंपेयर करते हैं मार्च का क्वार्टर में, यहाँ पे एफआई ने बाइंग किया है, जो कि पहले 3.59% का था, तो यहाँ पे 3.46% का हो चुका है। तो यहाँ पे रिटेल पब्लिक के पास में 48% का स्टेक देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। एक शानदार कंपनी है फ्रेंड्स, तो मेरे को मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में आपका पोजीशन होना ही चाहिए। अगर आपने अभी तक भी बाइंग नहीं किया है, अगर अभी भी आप इस स्टॉक को कंसिडर करते हैं और स्टॉक का ये प्राइस तक कंसिडर करते हैं, 96 तक कंसिडर करते हैं, अभी भी एक 100% का गेन आपको मिल सकता है। लेकिन फिर से मैं बोल रहा हूँ ये स्मॉल कैप स्टॉक है, तो जिस हिसाब से स्टॉक भागता भी है उसी हिसाब से गिरता भी है, ये चीज़ को हमें बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे अगर स्टॉक में हम पहला टारगेट की बात करेंगे तो आप अगर यहाँ पे पोजीशन बनाते हैं, पहला टारगेट आप 77 पे प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, जो कि पहले भी मैंने वही चीज़ बताया था। अगर आप नेक्स्ट टारगेट के लिए हम इंटैक्ट रखते हैं तो यहाँ पे 97 तक का आप लेके चल सकते हैं, जो कि आपको बिल्कुल एक साल डेढ़ साल में आपको टारगेट अचीव हो सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, मैंने अपना पोर्टफोलियो में भी ये स्टॉक को लिया हुआ है, तब भी मैं आपको कंसिडर करने के लिए बोल रहा हूँ कि ये बहुत बढ़िया स्टॉक है, इसको आप ऐसा इग्नोर मत कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, ठीक है। उसी बेसिस पे आपको स्टॉक को कंसिडर करना है, मेरा कहने पे नहीं है। आप एक बार चीज़ को समझना है, सीखना है, उसके बाद में करना है। कंपनी एक बहुत बढ़िया कंपनी है, लो डेट कंपनी है, उसके साथ में प्रमोटर प्लेस भी नील है और कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए 22 है, उसके साथ में स्टॉक का पी देखिए 10 है। तो ये सारे स्टॉक ना ऐसा पी पे हमेशा नहीं रहता है, ठीक है ना, इतना बढ़िया अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे हमेशा नहीं रहता है। इवेंचुअली ये स्टॉक जाके आराम से यहाँ पे 115 का जो ऑल टाइम है ये बहुत जल्दी यहाँ पे तोड़ के चला जाएगा, ठीक। तो ये पहला स्टॉक था, तो इसके बारे में हमने बात किया। जो दूसरा स्टॉक के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे AstraZeneca के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि ये स्टॉक को भी हमने पहले भी बहुत बार कंसिडर किया हुआ है। ये स्टॉक में अगर किसी का पोर्टफोलियो में है, लेकिन फिर भी अगर आप सोच रहे हैं कि ये स्टॉक में से काफ़ी दिन हो गया कंसोलिडेशन में चल रहा है, हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ है, लेकिन देखिए मैंने जब ये स्टॉक को कंसिडर किया था, कंपनी का फंडामेंटल देख के मैंने कंसिडर किया था और मैंने काफ़ी दिन से भी होल्ड करके रखा हूँ। देखिए कंपनी कोई बुरा नहीं है, किसी भी कंपनी में आप एंट्री लेते हैं ना, कंपनी का एक बार फाइनेंशियल स्टडी एक बार जरूर कर लीजिए। देखिए इसका अगर हम आरओसी के बारे में बात करेंगे 17 आरओसी है और यहाँ पे ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। डेट कितना है, 0.02 का डेट है और स्टॉक का ऑल टाइम है देखिए 4970 है। स्टॉक उस टाइम पे ट्रेडिंग कितने में हो रहा था, तो यहाँ पे 2967 पे आज के दिन में ट्रेडिंग हो रहा है। प्रमोटर का होल्डिंग देखिए 75% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। कंपनी एक सेल्स भी कंपनी का बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोइंग हो रहा है, 806 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। उसी के साथ में प्रॉफिटेबल कंपनी, ऐसा नहीं कि लॉस मेकिंग कंपनी है, कंपनी एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। लास्ट चार क्वार्टर में 62 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है। उसी के साथ में आप अगर एक चीज़ को स्टडी करेंगे कि यहाँ पे बैलेंस शीट, यहाँ पे बैलेंस शीट बहुत मजबूत तरीके से यहाँ पे रिजर्व ग्रोइंग होते जा रहा है। हर एक ईयर में आप देखेंगे रिजर्व अभी 506 करोड़ तक पहुंच चुका है, जो कि यहाँ पे 150 करोड़ का रिजर्व था। रिजर्व बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोइंग हो रहा है, ये बहुत बढ़िया डाटा है। उसी के साथ में प्रमोटर होल्डिंग देखिए, प्रमोटर मैक्सिमम 75% जो कि आज पर सेबी की गाइडलाइंस के हिसाब से होता है, तो उन्होंने अपना मैक्सिमम स्टेक अपने पास में रखा हुआ है, ठीक है। तो उसी के साथ में आप देखिए यहाँ पे एफआई का होल्डिंग थोड़ा कम है, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल कैप स्टॉक है, आज ये स्मॉल कैप स्टॉक तो यहाँ पे एफआई का होल्डिंग बहुत कम होता है। तो यहाँ पे 2.38% का एफआई के पास में होल्डिंग है और डीआई के पास में ओनली 1% का होल्डिंग है। लेकिन पब्लिक के बारे में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे अगर 5% 6% को अगर पब्लिक को निकाल देते हैं 6% को, तो रिटेल पब्लिक के पास में अराउंड 15% का स्टेक देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे कंपनी के बारे में अगर हम बात करेंगे, कंपनी अभी भी बढ़िया कंपनी है। अगर अभी तक भी आपने स्टॉक में पोजीशन नहीं बनाया, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि ये तेजी को देख के कहीं हमें भी बढ़िया सा प्रॉफिट मिल जाएगा, हम एंट्री ले सकते हैं, तो मेरे हिसाब से ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा गेन अभी भी बचा हुआ है। यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे भी ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे भी एक बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में ट्रेडिंग हुआ है। और इसको अगर आप कंसिडर करेंगे तो कौन सा लेवल तक कंसिडर करेंगे, फ्रेंड्स बिल्कुल आप ये लेवल तक कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है और यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा पैटर्न बिल्ड हो रहा है जो कि कंसोलिडेशन फॉर्म में यहाँ पे था, ठीक है। तो यहाँ पे ये टारगेट बहुत जल्दी आपको अचीव करने को देखने को मिल सकता है। अगर वहाँ तक का टारगेट के बारे में हम बात करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ से लेके सीधा सीधा एक पचास परसेंटेज का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और कितना दिन का टाइम करेक्शन हो चुका है वो भी एक बार जरूर देख लीजिए फ्रेंड्स। अगर आप टाइम करेक्शन की बात करेंगे तो ये लेवल से लेके ये लेवल की बात हम करेंगे तो बिल्कुल एक 438 दिन का टाइम करेक्शन भी हो चुका है। फ्रेंड्स मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है आपको 50% गेन मिलने का। और ओवरऑली मुझे यही कहना है, किसी भी स्टॉक में आप पोजीशन बना रहे हैं, आप किसी का कहने पे भी पोजीशन बना रहे हैं, एक बार कंपनी का फाइनेंशियली डाटा एक बार जरूर स्टडी कीजिए। कंपनी एक बढ़िया सा कंपनी होना चाहिए, लो डेट कंपनी होना चाहिए, कंपनी प्रॉफिटेबल होना चाहिए और रिजर्व बहुत बढ़िया से ग्रोइंग होना चाहिए और कंपनी एक प्रॉफिटेबल होना चाहिए और प्रमोटर होल्डिंग अच्छा होना चाहिए और आर ओ सी एबव 15 होना चाहिए। ये पाँच छः चीज़ अगर आप सीख समझ के अगर लेते हैं, अगर कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड 10-15 साल से अप ट्रेंड में है, बहुत बढ़िया सा है, फिर भी आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऐसा कंपनी आपका पोर्टफोलियो में है तो आपको इवेंचुअली वो स्टॉक ऊपर ही जाएगा, आपको जल बिल्कुल आपको प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ को आप ज़रूर आप स्टडी कर सकते हैं। अगर आपको सीखना है यहाँ पे प्लेलिस्ट जरूर विजिट कीजिए, यहाँ पे अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, यहाँ पे प्लेलिस्ट को देख के आप काफ़ी सारे चीज़ सीख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।